हेलो फ्रेंड, मैं Nayan Singh physiotherapist. Plaster katne ke bad kitne din tak dard rahta hai, plaster katne ke bad kitne din tak sujan रहती है, कितने दिन में ये ठीक होती है, आज के इस वीडियो में यही मैं बात करने वाला हूँ। जैसा कि फ्रेंड मैं आपको बता दूँ, प्लास्टर कटने के बाद आमतौर पर दर्द और सूजन रहता है। जैसा कि फ्रेंड जो प्लास्टर कटता है तो उसके बाद ये सूजन इसलिए रहता है क्योंकि हम कई समय तक हमारी मांसपेशी प्रॉपर चली नहीं होती हैं और हमारे उस दौरान ब्लड सर्कुलेशन का भी ये समस्या रहता है और फिर स्टिफनेस आ जाती है। अगर हम फिर ज्वाइंट, देखो दर्द भी कई तरह का हो सकता है, एक तो ज्वाइंट को जब मोड़ते हैं तब हो सकता है और एक जनरली दर्द भी रहता है, है ना। तो कई तरह से हमारे पेन भी हो सकता है। लेकिन सूजन की बात करें, ये कब तक रहती है, कब तक जाती है, कैसे ठीक होती है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड जैसा कि जो हमारे दर्द होता है, सूजन आती है, इसके लिए देखो वो कुछ दिन तक हमारे जो है फिजियोथेरेपी करानी पड़ती है, कुछ दिन तक हमको एक्सरसाइज करनी पड़ती है, है ना। और कुछ दिन तक हमको हो सकता है कि हमारे हल्के हल्के मौसम में चलता रहेगा तो महीने या फिर 10 दिन, 15 दिन, 25 दिन में जो हमारे दर्द बिल्कुल भी ठीक हो जाता है ना। किसी किसी को थोड़ा समय लग जाता है, महीना ऐसे महीना, डेढ़ महीना, है ना, ऐसे किसी किसी को ज़्यादा समय भी लग सकता है। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि बहुत ज़्यादा समय लग गया है, तो मैं उनके लिए यही कहूँगा कि देखो सबकी कंडीशन एक सी नहीं होती है, ये तो आपको भी पता है, है ना। जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं क्या पता उनको क्या प्रॉब्लम है, प्लास्टर तो कटा है लेकिन उनको फ्रैक्चर कैसा हुआ था, उनके क्या हुआ था और कहाँ का फ्रैक्चर हुआ था, है ना, ये तो सारा जो है पेशेंट को पता रहता है। लेकिन मैं जनरली जो बता रहा हूँ वो कितने दिन में सूजन और दर्द जाती है वो प्रॉपर मैं आपको बता दूँ, 10 दिन, 20 दिन, 30 दिन में प्रॉपर निकल जाती है ना। किसी की 10 दिन में ठीक हो जाती है, चलाया थोड़े दिन मोशन किया, अगर जकड़न वकड़न नहीं है तो चलाया वो ठीक हो जाती है, उसमें हमको ज़्यादा जो है वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। लेकिन जिन लोगों को महीने से ज़्यादा गुजर जाते हैं और फिर भी उनका जो है ज्वाइंट प्रॉपर ना ठीक हो रहा है, जकड़न हो गई है तो जकड़न पूरी ठीक नहीं हो रही है और सूजन उनके बनी रही है, तो इस कंडीशन में आपको जो है एक बेहतर physiotherapist से ट्रीटमेंट लेना है और आपको जो है वहाँ पर जो जो आपके physiotherapist आपको कराते हैं उस सबको ट्रीटमेंट को फॉलो भी करना है। जैसा कि फ्रेंड मैं आपको बता दूँ, आप physiotherapist की गाइडलाइन में रह के अगर अपना आप अच्छे से ट्रीटमेंट कराते हैं तो बेहतर रिजल्ट आप पा सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड आपको प्लास्टर कटने के बाद अगर बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं, जैसे कि, आ, कि मैं पहले ऐसे कितने दिन में नॉर्मल हो पाऊँगा, कितने दिन भारी वजन उठा सकता हूँ, इन सब के लिए आप आई बटन पे वीडियो देख सकते हो। अन्यथा फ्रेंड मैंने फ्रैक्चर से जुड़ी सारी वीडियो बना रखी हैं कि प्लास्टर कटने के बाद क्या करना चाहिए, इस पर भी आप आई बटन पे एंड स्क्रीन कार्ड पे वीडियो देख सकते हो। और हमारी जो फ्रैक्चर से जुड़े हज़ारों सवाल रहते हैं दिमाग में, जो कि हम अपने चिकित्सक से पूछने में जो है या तो फिर पूछ नहीं पाते हैं, या फिर हमारे डॉक्टर के पास इतना समय नहीं होता है, या फिर हम शर्माते हैं, बहुत सी बातें होती हैं, या फिर डॉक्टर के पास हमारे इतना समय नहीं रहता है, तो आप वो आप आई बटन पे आके वीडियो को देख के आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो। मैं आपके लिए ऐसी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ। मैं मिलता हूँ किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अपना रखिए ख्याल।